हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Physical education से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट 150 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। आज का जो प्रैक्टिस सेट है जिसमें टोटल 150 क्वेश्चन है, 150 क्वेश्चन में से 30 आपके जीएस से रिलेटेड हैं, सामान्य अध्ययन से रिलेटेड हैं, जबकि 120 क्वेश्चन जो हैं वो Physical education से रिलेटेड हैं। टोटल आपका Lt grade के एग्जाम पैटर्न पर आधारित है क्वेश्चन पेपर। आप लोग ध्यान से देखिएगा और अपना स्कोर अवश्य करिएगा विद माइनस मार्किंग कि 150 में से कितने क्वेश्चंस आपके सही होते हैं, क्योंकि इसी तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, बस लेवल थोड़ा सा डिफर रहता है, बाकी क्वेश्चंस आपको इसी टाइप के मिलेंगे। तो शुरुआत करते हैं जीएस से। तो जीएस का क्या है, सामान्य अध्ययन का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जिसमें मैथमेटिक्स से रिलेटेड भी तीन क्वेश्चन मैथ से भी आते हैं। पंचभुज के प्रत्येक अंतःकोण का मान बताना है आपको, कितना होता है मान पंचभुज के प्रत्येक अंतःकोण का। 108 अंश होता है, 72 अंश होता है, 120 अंश होता है या फिर 540 अंश होता है। तो राइट आंसर यहां पे बताइएगा कितना हो जाएगा। अंतःकोण तो आपको बता दिया जाएगा, आपको बहिष्कोण बताना है इसका कितना होता है कमेंट करके, और साथ में जो पंचभुज होता है इसके सभी कोणों का योगफल कितना होगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, राइट आंसर यहां पे देखिएगा आप लोग, अपनी स्कोरिंग करिएगा कि कितने क्वेश्चन आपके 150 में से सही होते हैं, और जो क्वेश्चन नहीं आता होगा उसको छोड़ते जाइएगा। Question number first right answer क्या हो जाएगा, 108 इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। अब इसको फाइंड कैसे करेंगे, तो इसका फॉर्मूला होता है n minus two into one eighty upon N. तो नंबर कितने हैं, पंचभुज में पांच भुजाएं होती तो पांच माइनस दो हो जाएगा बटे पांच गुणे एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी को काट देंगे पांच से, पांच का पहाड़ा तीन बार लग जाएगा और छह इधर बचेगा, यहां बचेगा पांच में से दो तीन, छत्तीस को तीन से गुणा करेंगे 108 आ जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा 108 इसका अंतःकोण। क्वेश्चन पूछा जाता है पंचभुज के बहिष्कोण का नाम बत, मान बताइए कितना होगा, और साथ में क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि पंचभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है। तो दोनों क्वेश्चंस का आंसर आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइएगा। इस क्वेश्चन का अंतःकोण का मान 108 अंश हो जाएगा, ए उत्तर सही हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट्स ने ए ऑप्शन अटेम्प्ट किया उन सभी का आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर से रिलेटेड।
हाल ही में आयोजित अंडर 19 एशिया कप जीता, किसने जीता है? अंडर 19 एशिया कप श्रीलंका ने जीता है, बांग्लादेश ने जीता है, भारत या फिर पाकिस्तान ने जीता है। आपको जो करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया गया था उसमें से ये क्वेश्चन है, फर्स्ट ही क्वेश्चन है उसका, बताइएगा राइट आंसर यहां पे कौन सा हो जाएगा। हाल ही में आयोजित अंडर 19 एशिया कप जो जीता है यह भारत के द्वारा जीता गया है। सी ऑप्शन क्या है इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, यह भी करंट अफेयर से रिलेटेड है। हाल ही में किसे एसएसबी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? किसे सौंपा गया है? संजय अरोड़ा को सौंपा गया है, सुनील अरोड़ा को सौंपा गया है, वीके यादव को सौंपा गया है, या फिर डी ऑप्शन है चंद्र प्रकाश गोयल को यह पद अतिरिक्त प्रभार का सौंपा गया है। राइट आंसर आप लोग बताइएगा। और जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके पेड ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें Physical education और जीएस से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको डेली प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें टेस्ट आपका होता रहता है, जिससे आप अपनी स्कोरिंग आसानी से देख सकते हैं कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और आप किस लेवल पे पढ़ाई कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर जो रिलेट कर जाएगा यहाँ पे हो जाएगा संजय अरोड़ा। सुनील अरोड़ा को टिकना लगाइएगा, सबके माइंड में अभी भी आंसर बी ही होगा, ध्यान रखिएगा संजय अरोड़ा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएंगे। आपको बताना है कि चुनाव आयुक्त जो होता है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो होता है, चुनाव आयुक्त, उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है और वर्तमान समय में कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? अब बताना, यह भी करंट से रिलेट कर रहा है। कौन नए मुख्य सचिव बने हैं हाल ही में? सुनील अरोड़ा जी बने हैं, वीके यादव जी बने हैं, दुर्गा शंकर मिश्रा बने हैं, या फिर चंद्र प्रकाश गोयल बने हैं। वीके यादव का नाम आपने 2020 करंट अफेयर्स में बहुत देखा होगा, तो अब बताइएगा यहां पे राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर का, सही होना चाहिए सभी का। ये भी आपको करंट अफेयर्स की पीडीएफ ऑलरेडी ग्रुप में दी जा चुकी है स्क्रीनशॉट के माध्यम से। सही आंसर क्या हो जाएगा? दुर्गा शंकर मिश्रा के साथ में रिलेट करेगा या फिर वीके यादव हो जाएगा। राइट आंसर जिन भी स्टूडेंट्स ने दुर्गा शंकर मिश्रा टिक लगाया है उन सभी का उत्तर राइट हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? आसान सा क्वेश्चन है, अभी आपका ये सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है वहां पे, तो बताइएगा, लेकिन ये कॉमन क्वेश्चन है। रविंद्रनाथ टैगोर को जो गुरुदेव की उपाधि प्रदान की गई थी यह किसके द्वारा प्रदान की गई थी? महात्मा गांधी जी ने प्रदान की थी, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर पंडित नेहरू।
बताइए। तो ये जो उपाधि दी थी ये महात्मा गांधी जी ने प्रदान की थी। ए ऑप्शन क्या है, फाइव का सही उत्तर होता है, राइट आंसर होगा। और स्कोरिंग आप लोग अवश्य करते रहिएगा कि आपके 150 में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है, आपकी स्क्रीन पर किसी वृत्त का व्यास दिया हुआ है 14 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? अब व्यास दिया हुआ है, त्रिज्या निकाल लीजिएगा, सात आ जाएगा। पाई आर स्क्वायर जैसे ही लगाएंगे बाईस बटे सात और सात गुणे सात हो जाएगा। यहाँ पे इसको कैंसिल आउट कर देंगे, एक सौ चौवन आ जाएगा। अब एक सौ चौवन तो आएगा, तो इसमें भी आपको ध्यान रखना है सभी में एक सौ चौवन दिया हुआ है। यूनिट में इकाई क्या लिखेंगे, एक सौ चौवन घन सेंटीमीटर होगा, वर्ग सेंटीमीटर होगा, सेंटीमीटर होगा या फिर वर्ग मीटर होगा। अब देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा सर के द्वारा चेंज किया गया है, सिर्फ यूनिट में आंसर आपका मैच कर गया। तो यूनिट दी हुई है सेंटीमीटर में, तो क्षेत्रफल वर्ग में लिखा जाता है, तो वर्ग सेंटीमीटर क्या है इसका, बी उत्तर राइट आंसर है, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, कंप्यूटर से रिलेटेड है, क्योंकि जीएस में आपका कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आ सकता है। पंद्रह को बाइनरी में बदल के बताना है आपको, तो पंद्रह को बाइनरी में तुरंत बदल दीजिएगा, क्या हो जाएगा। आपको हम यहाँ पे बहुत अच्छी ट्रिक बता देंगे जिससे किसी भी संख्या को बाइनरी से डेसिमल, डेसिमल से बाइनरी में आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो देखिएगा इसका पहले आप लोग आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे सही आंसर सबका होना चाहिए, जितने भी स्टूडेंट्स को बाइनरी में कन्वर्जन पता है। एक तो आपका डिवाइड मेथड होता है, तो यहाँ पे डिवाइड मेथड आपको हम नहीं बताएंगे, जो इस तरीके से आप लोग सॉल्व करते हैं, दो से फिर सात बार पहाड़ा लगता है, एक यहाँ बचता है। ये मेथड आपको हम नहीं बताएंगे, इससे भी आसान मेथड है आपकी स्क्रीन पर। हो जाएगा आंसर वन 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 वन, यानी जीरो और वन कंप्यूटर समझता, तो यहाँ पे फोर टाइम वन आंसर आ जाएगा। ये कंप्यूटर की भाषा में इस तरीके से आएगा। तो वन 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 ये आया कैसे? एक फॉर्मूला होता है eight four two one, total को ऐड करेंगे अगर पंद्रह बन रहा है तो जहां जिन भी संख्याओं को जोड़ने पर पंद्रह बनता उसके नीचे वन कर देंगे। अब दूसरा एक क्वेश्चन है सोलह का, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सोलह का बाइनरी नंबर क्या होगा, तो यहाँ पे एट फोर टू वन तो हम लिखेंगे, आठ दूनी सोलह कर देंगे यहाँ पे। अब जिसका हमने बताया टोटल जोड़ने पे सोलह आना चाहिए, तो टोटल जोड़ने पे तो यही सोलह बनेगा, तो इसके नीचे वन कर देंगे, बाकी सभी को जीरो कर देंगे। वन फोर टाइम जीरो अगर सोलह का पूछा जाएगा तो राइट आंसर होगा। यहाँ पे आपका ये सोलह का लिखा हुआ ए में, उत्तर हो जाएगा पंद्रह के लिए फोर टाइम वन ए, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट है, विश्व में बॉक्साइट का बृहत्तम उत्पादक है? तो बॉक्साइट जो है सबसे ज्यादा उत्पादक देश बताना है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राजील है, चीन है या फिर भारत है। कौन सा उत्तर सही होता है? आप लोग देखिएगा, जल्दी से राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट करिएगा। Lt grade की अगर आप प्रिपरेशन, प्रिपरेशन कर रहे हैं, एग्जाम देना चाहते हैं, क्योंकि आने वाले समय में वैकेंसीज आनी है, क्योंकि नोटिफिकेशन उसका सिर्फ रिलीज होना था, बाकी आयोग के द्वारा जो अधियाचन था वो मांगा जा चुका था और tgt का भी अधियाचन मांगा जा चुका था। आचार संहिता प्रेजेंट टाइम में लगी हुई है, इसलिए वैकेंसीज रुकी हुई हैं। तो आगे आने वाले समय में वैकेंसीज आपको मिलेंगी, इसलिए राइट आंसर देखिएगा। विश्व में बॉक्साइट का बृहत्तम उत्पादक, माइंड में आया होगा चीन होगा चीन, लेकिन क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। यहां पर राइट आंसर चाइना के साथ में नहीं रिलेट करेगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है, यह गति किस पश्चिम से पूर्व है, पूर्व से पश्चिम है, उत्तर से दक्षिण है, और नाइन्थ का डी ऑप्शन दिया हुआ है दक्षिण से उत्तर है। अब बताइए नाइन्थ का आंसर क्या हो जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया, ज्योग्राफी से रिलेट करता है क्वेश्चन। सही आंसर क्या होगा यहां पे? पश्चिम से पूरब या फिर पूर्व से पश्चिम? आप लोग इस तरीके से सर्किल बनाएंगे, तुरंत लिखेंगे पूरब से पश्चिम, लेकिन जो राइट आंसर यहां पे जो हो जाएगा पश्चिम से पूर्व। ध्यान रखिएगा, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति अगर पूछा जाए तो पश्चिम से पूर्व हो जाती है। ए ऑप्शन राइट आंसर होता है, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में आया हुआ है। किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है? तो कौन सी तिथि में होता है सबसे छोटा दिन उत्तरी गोलार्ध में? तो उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध दोनों आपको ध्यान रखने हैं। तो दक्षिणी गोलार्ध का आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइएगा, जबकि उत्तरी गोलार्ध है आपकी स्क्रीन पर आंसर टिक करिएगा कौन सा उत्तर सही होगा। और ये आपका है प्रैक्टिस से टोटल 150 क्वेश्चन का। और जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पर, और पेमेंट भी इसी नंबर पर कर सकते हैं, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। Lt grade के लिए और tgt के लिए जिसमें भी आप ऐड होना चाहते हैं वहां पे जुड़ सकते हैं। कंटिन्यू टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाता है, सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट मिलेंगे जिस तरीके से एग्जाम में पूछे जाते हैं।
क्या आंसर हो सकता है? 21 जून हो जाएगा क्या? गलत होगा, राइट आंसर के साथ में रिलेट करेगा 22 दिसंबर, डी उत्तर सही हो जाएगा। क्वेश्चन आप सभी के लिए है, 23 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है ये आपको बताना है। कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, 23 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, 2 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, 10 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, ये आंसर आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, इलेवेंथ, कलपक्कम परमाणु उपक्रम स्थित है, राजस्थान में स्थित है, उड़ीसा में स्थित है, तमिलनाडु में स्थित है या फिर उत्तर प्रदेश में स्थित है, बताइएगा। इसका आंसर कलपक्कम परमाणु उपक्रम स्थित है, क्लास सेवेंथ का आंसर है, जो लोग भी पढ़ रखे हैं एनसीईआरटी। कलपक्कम परमाणु उपक्रम तो तमिलनाडु चेन्नई बहुत पढ़े होंगे, तो सी ऑप्शन क्या होगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। तीस क्वेश्चन टोटल इसमें मिलेंगे आपको जीएस से, और उसके बाद 120 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे Physical education से रिलेटेड। साथ में ही विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणी देश बताना है आपको, इसमें से अग्रणी देश कौन सा है? चीन है, अमेरिका है, भारत है या फिर रूस है। तो दो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे आपके माइंड में होंगे और दो ही आपको मेन लग रहे होंगे, एक चाइना दूसरा अमेरिका। तो दोनों में से आप कौन सा अटेम्प्ट करेंगे ये आप लोग देखिएगा और अपनी रफ कॉपी पे जहां भी आप इसको सॉल्व करते हैं प्रैक्टिस सेट, उसमें स्कोरिंग अवश्य करके देखिएगा कि 150 में से आपके कितने क्वेश्चंस राइट होते हैं। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्वेल्थ का चीन के साथ में रिलेट करता है, ए ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, थर्टीन नंबर है, विश्व का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक देश। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता तो वर्तमान समय के अनुसार सऊदी अरब हो जाएगा, लेकिन जो अमेरिका इसमें आंसर दिया हुआ है तो अमेरिका सही होगा। क्यों सही होगा इसके लिए आप लोग देख लीजिएगा, सऊदी अरब और अमेरिका प्रेजेंट टाइम में सऊदी अरब के साथ में रिलेट करेगा, और जो थ्योरी के हिसाब से अगर ये एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपका ए और सी दोनों से रिलेट कर जाएगा, इसलिए इसको ज्यादा आप कंफ्यूज ना होइए, ए और सी दोनों सही आंसर होंगे। मेनली अगर प्रेजेंट टाइम के हिसाब से जाएंगे तो सऊदी अरब रिलेट कर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर उत्तरी अमेरिका से रिलेट करेगा। अमेरिका जो दिया हुआ है उत्तरी अमेरिका में गुयाना एक देश है, उससे रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, भारत में किस तरह की अर्थव्यवस्था है?
फोर्टीन्थ, भारत में आपको बताना है किस तरह की अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमिक्स से रिलेट कर रहा है क्वेश्चन। समाजवादी अर्थव्यवस्था है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, गांधीवादी या फिर स्वतंत्र। दूसरा क्वेश्चन आपको बताना है कि भारत कैसा देश है, विकसित या फिर विकासशील। अगर विकासशील है तो विकासशील चार देशों के नाम भी बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले इसका आंसर क्या हो जाएगा, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, बी ऑप्शन सही आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर, कृषि से संबंधित भारत की कुल श्रम शक्ति का लगभग कितना भाग कृषि से लगा हुआ है, कितना भाग कृषि से रिलेट करता है, 48%, 50%, 52%, 64%। सही आंसर सभी का होना चाहिए क्योंकि कृषि से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है जीएस में। सही आंसर है यहाँ पे 52%, 64 ध्यान रखिएगा, आप लोग लगा रहे होंगे, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटींथ नंबर, भारतीय संविधान में किस संशोधन के द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? किस संशोधन के द्वारा सम्मिलित किया गया है? इकतालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन, तैंतालीसवें संविधान संशोधन या फिर डी ऑप्शन है चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। और बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था और चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था, ये आपको बताना है। सही आंसर जो होता है कौन सा ऑप्शन होगा, जल्दी से आप लोग क्वेश्चन एक बार रीड करिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन बी ऑप्शन सही आंसर होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, संपत्ति का अधिकार कौन से संविधान संशोधन के द्वारा इसको हटाया गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया है, ये बताना है आपको। अब बताइए, शिक्षा की बात की जा रही है, किस संशोधन के द्वारा जो संविधान संशोधन हुआ है राज्य सूची से इसको समवर्ती सूची में लाया गया है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बयालीसवां संविधान संशोधन, यानी सी ऑप्शन 17 का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे और डाकघर जो है ये केंद्र सरकार से रिलेट करते हैं या फिर राज्य सरकार से रिलेट करते हैं या फिर केंद्र और राज्य दोनों से रिलेट करते हैं, ये आपको बताना है। जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं, जितने भी आपको मॉक टेस्ट में मिलते हैं, प्रैक्टिस सेट में मिलते हैं, सभी कहीं ना कहीं पूछे गए हैं और क्वेश्चन ये आते रहते हैं एग्जाम्स में और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। एटीन्थ, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? जो भारतीय संविधान है इसमें जो पहला संशोधन हुआ था ये कब हुआ था? क्या 1950 में हुआ था पहला संशोधन, 1951 में हुआ था, 1955 या फिर 1958? तो यह संशोधन जो हुआ था 1951, सही आंसर जो आपके स्क्रीन पर है बी उत्तर हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट करके जुड़ सकते हैं। डेली आपको Physical education और जीएस से रिलेटेड मॉक टेस्ट वहां पे प्रोवाइड किया जाता है। साथ में आपको डेली जो मॉक टेस्ट होता है बीच बीच में प्रैक्टिस सेट भी आपको वहां पे मिलते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को अच्छी तरीके से कंप्लीट कर सकें और सही तरीके से आप अपनी जो भी तैयारी, अगर आपका जो सिलेबस आपको नहीं आता तो उसको भी आप पूर्ण कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 19 नंबर है, प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? 1950 में बना, 1951 में बना, 1952 या फिर 1955 में बना था। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, देखिएगा क्या लिखा हुआ है। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? संविधान से मिनिमम तीन क्वेश्चन आपके आएंगे, तीस में से तीन क्वेश्चन, इसलिए पढ़िएगा अवश्य। ये नहीं कि संविधान उसको हम छोड़ दें, संविधान से रिलेटेड तीन क्वेश्चन मिलने हैं आपको, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो भी जिसमें भी जीएस आता है उसमें संविधान तो हंड्रेड परसेंट मिलना ही मिलना है। क्या होगा यहाँ पे 1951 के साथ में रिलेट कर जाएगा क्या 19 का? बी उत्तर क्या है, सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 20 नंबर है, संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? इसको कितने प्रकार से संविधान का संशोधन किया जा सकता है? दो प्रकार से, तीन प्रकार से, चार प्रकार से या फिर डी ऑप्शन है पांच प्रकार से। संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? तो ये जो किया जा सकता है आपका सही आंसर होगा क्या दो हो जाएगा या तीन, चार या पांच? बहुत से स्टूडेंट्स ने डी ऑप्शन पांच प्रकार लगाया होगा, बी उत्तर इसमें सही है, तीन प्रकार से संविधान संशोधन किया जा सकता है, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 21, कांग्रेस का 1929 का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य घोषित किया गया था, कहां पर हुआ था? कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपका यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी में। देखिएगा आंसर यहां पे मुंबई, कलकत्ता, लाहौर या फिर मद्रास।
क्वेश्चन नंबर 21, जीएस में आपके अभी 9 क्वेश्चन बचे हैं, टोटल 30 प्रश्न आपको मिलेंगे। कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, यह कहां पर हुआ था? यह हुआ था लाहौर में। राइट आंसर हो गया सभी का सी उत्तर, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 22, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? यह किस वर्ष पारित किया? 1940 में पारित किया, 1941 में पारित किया, 1946 में पारित किया या फिर 1942 में पारित किया था? बताइएगा 22 का आंसर क्या हो सकता है। कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन जो पारित किया ये 1942 डी ऑप्शन से रिलेट करता है, डी उत्तर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द किया? 1911 में रद्द किया था, 1904, 1906 या फिर 1907? देख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर 23 नंबर का। सही आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन जो है ये 1911 में रद्द किया था और आपको बताना है बंगाल विभाजन किसके शासनकाल में हुआ था। एक नाम है आपकी स्क्रीन पर लॉर्ड हार्डिंग या फिर लॉर्ड कर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर 24, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? 1908 में, 1909, 1907 या फिर 1911 में किया गया था इसका प्रयास। तो सही आंसर आप लोग देखिएगा, क्या इसका आंसर सभी को आता है? अगर आता है तो 1908 से रिलेट किए हैं जो भी स्टूडेंट्स, उन सभी का आंसर सही हो जाएगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, चंद्र ग्रहण घटित होता है। 25 का आंसर आप लोग थोड़ा सा सही करिएगा, ये आंसर वहां पे गलत हो गया था उसमें आंसर सीट में, जब आपको आंसर सीट प्रोवाइड की गई थी। अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन घटित होता है, अर्धचंद्र के दिन या फिर अमावस्या एवं पूर्णिमा के दिन घटित होता है। देखिए अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका क्या आंसर हो जाएगा। और इसके पहले के वीडियोस अगर आपने यूट्यूब पर नहीं देखे तो सर्च करिएगा physical education by Pankaj sir या फिर GS by Pankaj sir, playlist में सभी वीडियोस मिल जाएंगे और सर्च करेंगे तब भी आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, वहां से आप भी उन वीडियोस को देख सकते हैं। जो भी पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं, इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं और साथ में डेली मॉक टेस्ट प्राप्त कर सकते हैं और जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं वो टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे पूर्णिमा के दिन से रिलेट करेगा, बी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। चंद्र ग्रहण की बात की जाए तो पूर्णिमा से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाएंगे, क्वेश्चन नंबर है 26, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर।
एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? इसकी आणविक संरचना के कारण, प्रकाश के शोषण के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, या फिर डी ऑप्शन है कुछ अन्य निहित गुण के कारण। देखिएगा 26 में पूछा गया है एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है, तो इसका क्या रीजन है? साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, फिजिक्स का। क्वेश्चन नंबर 26, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 27। ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है बायोलॉजी से रिलेटेड, बायो से संबंधित क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। अफ्लाटॉक्सिन है, ये क्या है? कवक द्वारा उत्पन्न विष है, एंटीबायोटिक है, सांपों का विष है, या फिर डी ऑप्शन दिया हुआ जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न विष है। देखिएगा अफ्लाटॉक्सिन की बात की गई क्योंकि 30 में से 4 से 5 क्वेश्चन बहुत टफ मिलेंगे आपको Lt grade में, जो आयोग के द्वारा एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है, जिसके आंसर आपको जल्दी से बुक्स में भी नहीं मिलने वाले हैं। इसलिए इस तरीके के क्वेश्चंस को ध्यान रखिएगा क्या आंसर होगा। सही आंसर जो हो जाएगा कवक द्वारा उत्पन्न विष, ए उत्तर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे 28, डबल रोटी के निर्माण में काम आने वाला कवक है। ध्यान रखिएगा जीएस में आपके जितने भी क्वेश्चंस आएंगे सही होंगे, नंबर आते हैं, वो Physical education में आपके मेरिट का निर्धारण करेंगे, क्योंकि 120 में से आप 100 प्लस भी सही कर सकते हैं, 110 भी सही कर सकते हैं, लेकिन जो जीएस में जितना भी आप सही करेंगे वो आपकी मेरिट के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होंगे। क्वेश्चन नंबर 28 है आपके स्क्रीन पर, डबल रोटी के निर्माण में काम आने वाला कवक आपको बताना है। यह भी बायो से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। राइजोपस स्टोलनिफर, जाइगोसैक्रोमाइसिस, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी या फिर सैक्रोमाइकोडिस लुक्डिजाई। बताइएगा यहां पे एबीसीडी में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा। राइट आंसर सबका होना चाहिए, सभी ने ए ऑप्शन लगा दिया होगा क्योंकि राइजोपस कहीं ना कहीं पढ़ रखे हैं, लेकिन उत्तर हो जाएगा आपका सी, यहां पे सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 29, पेनिसिलिन क्या है? आता है क्वेश्चन और इस बार भी आपका पूछा गया है। पेनिसिलिन आपको बताना है, कवक से रिलेट करेगा, विषाणु, शैवाल या फिर जीवाणु से रिलेट करेगा। राइट आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 30 नंबर है जीएस से रिलेटेड। इसके जस्ट बाद आपकी सीरीज शुरू हो जाएगी 120 क्वेश्चन जो आपका सब्जेक्ट है Physical education. बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। निम्न में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है?
शैवाल में नहीं होता है, ब्रायोफाइट्स में नहीं होता है, टेरिडोफाइट्स में नहीं होता या फिर कवक में नहीं होता है। क्लोरोफिल पूछा गया है, नहीं होता है तो ये कवक में नहीं होता है। सही आंसर से संबंधित है डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, डी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, आपकी स्क्रीन पर है Physical education सब्जेक्ट, जिसमें आप लोग के मैक्सिमम क्वेश्चंस सही होंगे। देखिएगा यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन Physical education से रिलेटेड, किसी भी व्यायाम में पहले वार्मिंग अप क्यों जरूरी है? लचीलापन बढ़ाने के लिए जरूरी है, हृदय गति बढ़ाने के लिए जरूरी है, लैक्टिक अम्ल का स्तर घटाने के लिए जरूरी है या फिर एड्रिनल का स्तर घटाने हेतु? बताइएगा। सही आंसर आप लोग बताएंगे कि यहां पे फर्स्ट क्वेश्चन Physical education से रिलेटेड और 30 क्वेश्चन अभी आपके जीएस के कंप्लीट हो चुके हैं। फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, लचीलापन बढ़ाने के लिए ए उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक व्यायाम जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में किया जाता है उसे कहते हैं एरोबिक व्यायाम कहते हैं, एन एरोबिक कहते हैं, आइसोमेट्रिक कहते हैं या फिर आइसोकाइनेटिक कहते हैं। देखिएगा सेकंड का आंसर यहाँ पे मॉक टेस्ट के प्लेस पे आज आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किया गया है। बताइएगा राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा। और पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं आप लोग, इसी नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। Lt grade के लिए डेली आपको मॉक टेस्ट वहां पे क्विज कराया जाता है, वो क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और साथ में अगर आप जीएस भी पढ़ना चाहते हो तो जीएस से रिलेटेड भी वही क्वेश्चंस आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपके स्क्रीन पर सेकंड, राइट आंसर जितने भी स्टूडेंट्स ने ए लगाया है सभी का उत्तर सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर है थ्री, प्रशिक्षित व्यायामों में हृदय का सूक्ष्म परिणाम आपको बताना है। घटता है, बढ़ता है, स्थिर रहता है या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइएगा। प्रशिक्षित व्यायामों में हृदय का सूक्ष्म परिणाम क्या होता है? ये घटता है। ए ऑप्शन क्या होगा? राइट हो जाएगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के बाद पेशी के पूर्ण पुनर्संश्लेषण के लिए औसत न्यूनतम अवधि कितनी है? एक से दो घंटे, 24 घंटे, 48 घंटे या फिर डी ऑप्शन है 72 घंटे। चार का आंसर आप लोग देखेंगे, व्यायाम के बाद की बात की जा रही है तो फोर्थ का जो उत्तर होगा क्या हो जाएगा, 48 घंटे होगा या फिर 24 घंटे हो जाएगा। देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by pankaj sir, जो भी वीडियो आप tgt से रिलेटेड देखना चाहते हैं वहां से देख सकते हो। साथ में Lt grade से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अभी तक बनाए गए सभी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहां से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। Question number fourth right answer जो होगा सी ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा। जो भी अभ्यर्थियों ने सी ऑप्शन अटेम्प्ट किया उन सभी का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, फाइव नंबर का क्वेश्चन है, दीवार को धक्का मारना एक उदाहरण है, सबसे आसान क्वेश्चन, सभी का सही होगा। क्या हो जाएगा, आइसोमेट्रिक होगा, आइसोटोनिक, इसेंट्रिक व्यायाम, बालिस्टिक व्यायाम। आता हुआ क्वेश्चन बहुत से लोगों से गलत होता है जल्दबाजी में, क्योंकि दीवार को धक्का मारना एक उदाहरण है, आसान सा क्वेश्चन दिखा तुरंत टिक लगा दिया। सही आंसर के साथ में रिलेट करेगा ए ऑप्शन, ए उत्तर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, लचीलेपन का शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्यों महत्वपूर्ण माना गया है? यानी जो लचीलापन है इसको शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्यों महत्वपूर्ण माना गया है? यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है, दूसरों पर अच्छा प्रभाव डालता है, भारी वजन उठाने में सहायता करता है, डी ऑप्शन है बीमारियों से लड़ने में सहायता करता है। बताइएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर यहां पे क्या होता है? राइट आंसर देखिएगा, यह मांसपेशियों को खींचने से बचाता है, ए ऑप्शन क्या है इसका राइट हो जाएगा, ए उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर। मानव शरीर में फार्टलेक विकसित होती है, किससे विकसित होती? गति से विकसित होती है, क्षमता से, ताकत से या फिर चपलता से। मानव शरीर में फार्टलेक विकसित होती है ये पूछा गया है, तो ये आपका क्षमता से विकसित होती है, बी ऑप्शन क्या है इसका सही आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट है, किसके द्वारा एरोबिक शक्ति में वृद्धि की जा सकती है? किसके द्वारा एरोबिक शक्ति में वृद्धि की जा सकती है? तैराकी के द्वारा वृद्धि की जा सकती है, सर्किट प्रशिक्षण के द्वारा, शॉर्ट स्प्रिंट्स के द्वारा या फिर लंबी दौड़। राइट आंसर आप लोग देखिएगा क्या होगा। और जितने भी क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्योंकि आप लोग बहुत सब मेहनत से पढ़ाई की है, बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। बस आप लोग अपने मॉक टेस्ट भी लगाते रहिएगा बीच बीच में कि कितने क्वेश्चन आप सही कर रहे हो, किस लेवल पे आपको पढ़ाई करनी है। एट का जो आंसर हो जाएगा लंबी दौड़ से रिलेट करेगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, हृदय संवहन दक्षता निर्धारित करने वाले परीक्षण का नाम बताना है आपको, कौन सा होगा? हार्वर्ड स्टेप टेस्ट होगा, कूपर टेस्ट होगा, मार्गोरिया स्टेप टेस्ट या फिर बेंच टेस्ट। नाइन्थ में देखना है आपको यहाँ पे ए बी सी या फिर डी ऑप्शन। राइट आंसर क्या हो सकता है? और कम से कम चार से पांच दोस्तों के साथ जो भी Physical education से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं उनको आप वीडियो अवश्य शेयर करें, जिससे उन सभी को इसका बेनिफिट मिल सके। क्वेश्चन नंबर नाइन, हृदय संवहन दक्षता निर्धारित करने वाले परीक्षण का नाम आपको बता देना यहाँ पे, तो ये कौन सा होगा? Harvard step test, A option सही होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन, मीजोसाइकिल यानी मीसोसाइकिल की अवधि बताना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन। हाँ, एक चीज ये भी ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आसान, टफ, मॉडरेट सारे टाइप के 120 में आपको मिलते हैं एग्जाम में, क्योंकि अगर आप मान के चलेंगे पेपर पूरा आसान होगा तो पूरा आसान पेपर आपको आयोग के द्वारा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि वहां पे टफ क्वेश्चंस भी आने हैं। तो इसलिए हर तरीके के क्वेश्चन अवश्य आप लोग पढ़ते रहिएगा। अब इसका जो आंसर होगा टेंथ का बी ऑप्शन से रिलेट कर जाएगा, बी उत्तर जो भी अभ्यर्थी अटेम्प्ट किए हैं सभी का बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, उन्नीस सौ तिरपन में किसने भारत में व्यवस्थित खेल प्रशिक्षण के लिए पहली परियोजना को प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, राजकुमारी अमृत कौर ने प्रस्तुत किया, डॉक्टर पी एम जोसेफ या फिर सर दोराबजी टाटा ने प्रस्तुत किया था। इलेवेंथ में आप लोग बताएंगे यहां पे सही आंसर क्या हो सकता है। राजकुमारी अमृत कौर, जितने भी स्टूडेंट्स ने टिक लगाया सभी का आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर है, राइट आंसर। एक से दो बार वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा, आंसर आपके माइंड में फिट हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से कौन सा प्रशिक्षण के दौरान क्लाइंट द्वारा उत्पन्न पिक फोर्स का प्रत्यक्ष माप लेता है? ग्रिप डायनेमोमीटर, सिट और रिच परीक्षण, स्टॉक स्टैंड परीक्षण या फिर स्फिग्नोमैग्नोमीटर। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर देखिएगा, मॉक टेस्ट नंबर आपका 37, प्रैक्टिस सेट है ये 150 क्वेश्चन का। सही आंसर यहाँ पे ट्वेल्थ में क्या हो जाएगा? ग्रिप डायनेमोमीटर होगा या फिर आपका स्टॉक स्टैंड परीक्षण होगा। तो ग्रिप डायनेमोमीटर राइट आंसर है ए, उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे थर्टींथ पे। प्रभावकारी शिक्षण कौशल अनेक कारकों से प्रभावित होता है, उनमें प्रमुख है उपकरण प्रमुख है, समूह का आकार प्रमुख है, विशेष कार्यकलाप या फिर मौसम। थर्टींथ क्या होगा यहाँ पे? विशेष कार्यकलाप होगा क्या यहाँ पे राइट आंसर के साथ में रिलेट कर जाएगा? बिल्कुल सी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर है, सी उत्तर राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अंश अभ्यास का एक प्रकार जिसमें एक जटिल कौशल के एक या एक से अधिक भागों का अलग से अभ्यास किया जाता है, किसके रूप में जाना जाता है? यह किसके रूप में जाना जाता है? फ्रैंक्सनाइजेशन के रूप में जाना जाता है, खंडीकरण के रूप में जाना जाता है, सरलीकरण या फिर सीरियल कौशल के रूप में जाना जाता है। यह किसके रूप में जाना जाता है ये आपको बताना है। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? फोर्टीन्थ का सही उत्तर जो रिलेट करेगा, जो भी अभ्यर्थी अटेम्प्ट कर दिए हैं यहाँ पे आंसर फ्रैंक्सनाइजेशन ए उत्तर उन सभी का क्या होगा? सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ है, नियमित व्यायाम और प्रशिक्षण कंकाल की मांसपेशियों के आकार और मात्रा को बढ़ाता है, इस घटना को क्या कहा जाता है? इस घटना को क्या कहा जाता है? मंद नाड़ी कहा जाता है, मांसपेशीय अतिवृद्धि कहा जाता है, हृदय अतिवृद्धि कहा जाता है, मसल टोन कहा जाता है। देखिएगा फिफ्टींथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, इसका आंसर क्या हो सकता है? और राइट आंसर आप लोग बताएंगे। और पेड ग्रुप से जो भी जुड़ना चाहते हैं कांटेक्ट करके पेड ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। सही आंसर क्या होगा? कंटिन्यूटी आप लोग बनाए रखिएगा, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपको सिलेक्शन प्राप्त करना और ज्यादा से ज्यादा मार्क्स गेन करने। क्वेश्चन नंबर 15 बी ऑप्शन मांसपेशी अतिवृद्धि सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं सिक्सटींथ, सर्वोत्कृष्ट खिलाड़ियों के संदर्भ में काल विभाजन चक्र की विशेषताओं में क्या सम्मिलित है? इसमें क्या सम्मिलित है? लघु तैयारी काल सम्मिलित है, लंबा प्रतिस्पर्धा काल, बहुखंडीय काल विभाजक चक्र या फिर डी ऑप्शन है बहुत ही थोड़ी प्रतिस्पर्धाएं। देखिएगा कौन सा यहाँ पे ऑप्शन सही होगा, ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा डिफर है। राइट आंसर देखिएगा सिक्सटींथ का क्या हो सकता है, ए बी सी या फिर डी ऑप्शन। कुछ स्टूडेंट्स ने यहाँ पे ए ऑप्शन भी लगाया होगा, लेकिन सही आंसर जो होगा बहुखंडीय काल विभाजक चक्र हो जाता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, सेवनटीन्थ है, प्रशिक्षण हस्तांतरण क्या है? यह क्या है? उद्योग में नवीन अवस्थाएं सीखना है, वातावरण से सीखना है, मौखिक सीख विभिन्न अवस्थाओं में, डी ऑप्शन है पुरानी सीख को नवीन अवस्था में प्रयोग करना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्रशिक्षण हस्तांतरण क्या है? तो ये किससे रिलेट करेगा? पुरानी सीख को नवीन अवस्था में प्रयोग करना या फिर उद्योग में नवीन अवस्थाएं सीखना। दो ऑप्शन हैं आपके पास में, ए और डी। देखिएगा सही आंसर क्या होता है। राइट आंसर जिन भी स्टूडेंट्स ने अटेम्प्ट किया है ए के प्लेस पर डी, उन सभी का आंसर सही होगा। डी उत्तर इसमें क्या है, राइट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है 18। प्रारंभिक शैशव काल में एनारोबिक व्यायाम से विकसित होने वाली मांसपेशी कैसी होती है? मजबूत होती है, छोटी होती है, गोल होती है या फिर ये सभी होती है। अब देखिएगा यहां पे एटीन्थ में प्रारंभिक शैशव काल की बात की गई है में एनारोबिक व्यायाम से विकसित होने वाली मांसपेशी कैसी होती है? मजबूत, छोटी, गोल या फिर ये सभी। तो सही आंसर क्या होगा? मजबूत भी होती है, छोटी भी होती है, गोल भी होती है, यानी सही आंसर है डी, उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, एटीपी तथा पीसी के बिखराव से ऊर्जा उत्पादन को क्या कहते हैं? लैक्टिक एसिड कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट कहते हैं, अलैक्टिक एसिड कहते हैं या फिर वसा कहते हैं। तो इसको क्या बोलेंगे? लैक्टिक एसिड बोलेंगे, अलैक्टिक एसिड बोलेंगे। तो इसको बोलेंगे लैक्टिक एसिड ए ऑप्शन, यानी यहां पे कार्बोहाइड्रेट नहीं होगा, ध्यान रखिएगा कहीं कहीं पे बी ऑप्शन भी दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। निम्न में से किस क्रम से आधारभूत कौशल सीखने पर खेलों में विजय प्राप्त की जा सकती है। ऑप्शन अच्छे से आप लोग पढ़ के आंसर इसका निकालिएगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर अटेम्प्ट करिएगा। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, 150 क्वेश्चन जब भी आप प्रैक्टिस सेट लगाएँ, ओएमआर सीट जो भी आपको मार्केट से मिल जाएगी या फिर आप गूगल से पीडीएफ डाउनलोड कर लिए, उसका प्रिंट निकलवाइएगा, 150 क्वेश्चन उसी पे सॉल्व करिएगा, क्योंकि वहां पे जब सॉल्व करेंगे तो आपका जो कंफ्यूजन रहता है आंसर्स में, क्योंकि रफ पे अगर लिखते हैं तो ए लिखने के बाद कट करके डी लिख देते हैं, तो ओएमआर सीट आपके पास होगी तो अगर ए आपने गोला बनाया तो ए ही मान के चलिएगा, जिस तरीके से एग्जाम में एक बार सर्कल फिल करने के बाद आप दोबारा चेंज नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी ऑप्शन इसका क्या है, सही होगा। इसकी टेक्निक, स्ट्रेटजी, टैक्टिक्स के साथ में रिलेट करेगा, सी ऑप्शन स्किल होगा यहाँ पे, राइट आंसर हो जाएगा सी, उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है 21। टोटल है 120 प्रश्न Physical education, 30 क्वेश्चन आपके कंप्लीट किए जा चुके हैं जो थे जीएस से रिलेटेड। अब जो चल रहे हैं आपका सब्जेक्ट Physical education है, आप लोग स्कोरिंग अलग अलग करके देखिएगा, जीएस में कितने सही हो रहे हैं, Physical education में कितने सही हो रहे हैं, माइनस कर दीजिएगा जो भी गलत हो रहे हैं, उसके बाद आप दोनों जितने भी मिले मार्क्स उनको प्लस करके देखिएगा कि टोटल डेढ़ डेढ़ सौ में से 150 में से कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं, राइट आंसर हुए हैं। और एक चीज और, 40% मार्क्स अनिवार्य हैं, ये नहीं होना चाहिए कि 60 क्वेश्चन से आपके कम सही हो रहे हैं, प्लस में 60 रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 21, खेलों में न्यूनतम अवधि की ट्रेनिंग साइकिल कहलाती है, क्या कहलाती है? माइक्रो साइकिल कहलाती है, मैक्रो साइकिल कहलाती है, मीजो साइकिल, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर है 21, ए ऑप्शन, बी, सी या फिर डी ऑप्शन। 21 का आंसर देखिएगा, प्रैक्टिस सेट है आपकी स्क्रीन पर, सभी लोगों के मैक्सिमम क्वेश्चंस राइट होंगे। ए ऑप्शन क्या है, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 22, शिक्षण की प्रभावात्मकता की माप की जा सकती है अच्छी विषय वस्तु के द्वारा, कड़ा अनुशासन, विद्यार्थियों पर प्रभाव, या फिर डी ऑप्शन है विद्यार्थियों को छूट। 22 का क्या आंसर आप लोग रिलेट करेंगे, क्योंकि चारों ऑप्शन कहीं ना कहीं आपको सही लग रहे होंगे। इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आप लोग Physical education by pankaj sir. ध्यान रखिएगा, physical education by pankaj sir जैसा ही सर्च करेंगे आपको Physical education से रिलेटेड सारी वीडियोस वहां पर मिल जाएंगी, आप उनको देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 राइट आंसर अच्छी विषय वस्तु होगा, इसका आंसर ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 23, निम्न में से किसमें गति की चाल पर नियंत्रण होता है? आइसोकाइनेटिक व्यायाम, आइसोमेट्रिक व्यायाम, आइसोटोनिक व्यायाम या फिर एसेंट्रिक व्यायाम। 23 का आंसर देखिएगा यहां पे कौन सा सही हो जाएगा। निम्न में से किसमें गति की चाल पर नियंत्रण होता है? तो इसमें जो नियंत्रण होता है किस पे होगा? आइसोकाइनेटिक व्यायाम के साथ में रिलेट करेगा। जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन अटेम्प्ट किए हैं उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। और tgt में एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है, यानी 500 क्वेश्चन 500 मार्क्स का एग्जाम होता है। तो इसलिए आप tgt की अगर तैयारी कर रहे हैं तो 120 का 4 से गुणा करके 480 के हिसाब से आप निकाल दीजिएगा। 120 गुणे 4 से निकालिएगा, 480 क्वेश्चन मार्क्स में से आप कितने सही मार्क्स सही कर रहे हैं, क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने मार्क्स पा रहे हैं। और अगर आप Lt grade के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो 150, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का पूछा जाएगा, उसका भी विशेष ध्यान रखिएगा। माइनस मार्किंग 1/3 होगी Lt grade में। क्वेश्चन नंबर है 24, एक कुशल प्रशिक्षण का संबंध आपको बताना है, त्रुटि निकालना, अवलोकन, त्रुटि ढूंढना तथा सुधार करना, दिए कार्य को बार बार करना। 24 का आंसर यहां पे क्या होता है? सी ऑप्शन, त्रुटि ढूंढना तथा सुधार करना। सी ऑप्शन क्या है? सही होता है, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 25 है आपकी स्क्रीन पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार आपको ये कंप्लीट किया गया है। किसी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रशिक्षण कहलाती है, वार्मिंग अप कहलाती है, लिम्बरिंग डाउन कहलाती है या फिर मनोरंजन कहलाती है। किसी कार्य को करने की तैयारी की प्रक्रिया जो है ये क्या कहलाएगी? वार्मिंग अप कहलाएगी। बी ऑप्शन इसमें सही है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 26, गति का अध्ययन कहलाता है। आसान सा क्वेश्चन है, सभी का राइट होगा। गति विज्ञान, जीव विज्ञान, मनोविज्ञान या फिर समाजशास्त्र। 26 में तो गति का अध्ययन जो होगा ये गति विज्ञान से रिलेट करेगा, ए ऑप्शन सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 27, गति के विकास की विधियां हैं। त्वरण दौड़, पेस दौड़, दोनों, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। बताइएगा 27 का आंसर, गति के विकास की विधियां बताना है। तो एक तो आपका त्वरण दौड़ होगा, दूसरा पेस दौड़, यानी दोनों से रिलेट करेगा, सी ऑप्शन सही होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 28, डायनामिक शब्द का संबंध है, जो डायनामिक शब्द है इसका संबंध किससे है? बल से है, कार्य से है, दमखम से है, लचीलापन से है। ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस सेट में दिया जा चुका है, तो ये यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन से रिलेट करता है, डी उत्तर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 29, फार्टलेक प्रशिक्षण का संबंध आपको बताना है, यह किससे है? ये भी सभी का सही होगा, ये दमखम से रिलेट कर जाएगा क्या? सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। दोनों क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 30 नंबर, स्पीड प्ले का संबंध सर्किट ट्रेनिंग से है, फार्टलेक ट्रेनिंग से है, निरंतर ट्रेनिंग से है, या फिर डी ऑप्शन इंटरवल ट्रेनिंग से है। बताइएगा स्पीड प्ले का संबंध ये किससे रिलेट करता है? क्या सर्किट ट्रेनिंग इसका सही आंसर हो सकता है, या फिर फार्टलेक ट्रेनिंग, निरंतर ट्रेनिंग, या फिर इंटरवल ट्रेनिंग? 30 आंसर है यहां पे फार्टलेक ट्रेनिंग, बी ऑप्शन इसमें क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 31, निम्न स्वास्थ्य संकल्पनाओं में से कौन सी संकल्पना नवीनतम है? इसमें से कौन सी संकल्पना है जो नवीनतम है? जैव चिकित्सा संकल्पना है, मानसिक सामाजिक संकल्पना है, धार्मिक संकल्पना या फिर पारिस्थितिकी संकल्पना है। क्या 31 का आंसर है? निम्न स्वास्थ्य संकल्पनाओं में से कौन सी संकल्पना नवीनतम है? तो ये कौन सी हो जाएगी? धार्मिक संकल्पना हो जाएगा इसका सही आंसर, नवीनतम है, राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 32 है आपकी स्क्रीन पर, देखिएगा सही आंसर क्या हो सकता है। और मॉक टेस्ट आपका जो है 150 क्वेश्चन का यानी प्रैक्टिस सेट है, उसमें आप लोग देखिएगा कितने क्वेश्चंस आज के इस प्रैक्टिस सेट में सही होते हैं। 32, स्वास्थ्य एवं व्यायाम वैज्ञानिक के अनुसार स्वस्थ रखने के लिए कम से कम कठिन व्यायाम, प्रतिदिन एक घंटा सुबह एवं एक घंटा शाम। नेक्स्ट है केवल एक घंटा सुबह। सी ऑप्शन है आधा घंटा एक दिन में और सप्ताह में तीन दिन, और डी ऑप्शन तीन घंटा प्रत्येक सप्ताह। थर्टी टू का आंसर देखिएगा क्या हो सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉमन सेंस लगाना है आपको। राइट आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर के साथ में रिलेट करेगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, थर्टी थ्री नंबर है, व्यायाम का श्वसन संस्थान पर होने वाला प्रभाव क्या होगा? इच्छा शक्ति बढ़ जाती है, श्वसन क्रिया की दर में कमी, सहन शक्ति में वृद्धि, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। बताइएगा व्यायाम का जो श्वसन संस्थान है पर होने वाला प्रभाव क्या होगा? क्या इच्छा शक्ति बढ़ जाती है, ए ऑप्शन। सेकंड श्वसन क्रिया की दर में कमी, थर्ड है सहन शक्ति में वृद्धि, यानी डी ऑप्शन इसका क्या है, राइट आंसर है, डी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है थर्टी फोर, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार चौंतीस नंबर का आंसर क्या हो जाता है? यहाँ पे ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा, समझिएगा, चारों ऑप्शन पढ़ने के बाद आंसर अटेम्प्ट करिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, जल्दी से आप लोग राइट आंसर लिखिएगा, कौन सा उत्तर सही होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट कर सकते हैं जो भी ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं, पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, डेली मॉक टेस्ट प्राप्त करना चाहते हैं Physical education और जीएस से रिलेटेड, और साथ में अगर नए स्टूडेंट्स हैं टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की आपको पीडीएफ भी वहां पे प्रोवाइड की जाएंगी। Question number thirty four right answer हो जाएगा यहाँ पे सी ऑप्शन, सी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सामान्य स्वास्थ्य के लिए कुल कितने की संख्या में खनिज को आवश्यक माना गया है? ये क्वेश्चन का आंसर, जो क्वेश्चन थर्टी फाइव है, इसका आंसर आप लोग को सर्च करने पे डिफर मिल सकता है, लेकिन जो ऑप्शन है आपके पास में उसमें से आपको बताना है नाइनटीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी थ्री, twenty five. तो यहां पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग बी ऑप्शन सही होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है थर्टी सिक्स, लोहे की कमी से, जो लोहा है इसकी कमी से शरीर में कौन सा रोग होता है यह बताना है। बेरी बेरी रोग होता है, एनीमिया होता है, हैमरेज होता है, स्कर्वी होता है, या फिर यहां ई ऑप्शन में लिखिएगा इनमें से कोई नहीं। बताइएगा छत्तीस का आंसर क्या हो सकता है।
जो भी अभ्यर्थी बी ऑप्शन अटेम्प्ट किए हैं उन सभी का उत्तर क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लैट फिट का पता किस यंत्र से लगाया जाता है? तो यह किस यंत्र से पता लगाया जाता है? पैडोग्राफ, स्पिनोग्राफ, स्पिरोमीटर या फिर एक्सेलरोमीटर। ऑप्शन देख लीजिएगा यहां पे कौन सा सही हो सकता है। 37 में क्या होगा? ए ऑप्शन पैडोग्राफ इसका उत्तर सही होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा संक्रामक रोग नहीं है? इसमें से कौन सा संक्रामक रोग नहीं है? फर्स्ट मलेरिया नहीं है, एड्स, स्मॉल पॉक्स या फिर मिजल्स। देखिएगा क्वेश्चन नहीं पूछा गया है तो ये बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 39 आरबीसी का जीवन काल, वहां पे आपका आंसर जब टाइप किया जा रहा था तो वो गलत हो गया था, वहां पे हमने सी ऑप्शन आपको अटेम्प्ट करा दिया था। राइट आंसर हो जाएगा 120 दिन होता है, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। संक्रा-, संक्रमण फैलने का कारक है, रोडेंट्स है, बर्तन, भोजन या सभी। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। 40 का आंसर क्या हो जाएगा देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 40 और टोटल 150 प्रश्न होंगे। यहाँ पे आप सुपर टेट के लिए 500 का पेमेंट करके आप सुपर टेट से जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है 40, इसका राइट आंसर क्या हो जाता है? डी ऑप्शन उपरोक्त सभी से रिलेट करता है, डी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। कार्डियोवास्कुलर बीमारी किससे संबंधित है या किससे रिलेट करता है? आंतरिक कोमल अंगों से संबंधित है, श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारी है, उच्च रक्तचाप से संबंधित बीमारी है या फिर हृदय व रक्त धमनियों से संबंधित बीमारी है। 41 का आंसर देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, बताइएगा। 41 आंसर क्या होगा यहाँ पे? हृदय व रक्त की धमनियों से संबंधित क्या है बीमारी है, डी ऑप्शन सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्या दिया हुआ है? 1 मिलीलीटर रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या होती है। प्लेटलेट्स की संख्या कितनी होती है? 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख या फिर 4 लाख। 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख या फिर 4 लाख आपको बताना है यहाँ पे आंसर।
एक मिलीलीटर रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या, सी ऑप्शन क्या है इसका सही आंसर है। और इसके पहले के वीडियोस अगर Physical education से रिलेटेड आपने नहीं देखे हैं, सर्च करिएगा यूट्यूब पर physical education by pankaj sir, अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, क्योंकि पुराने स्टूडेंट्स ऑलरेडी चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं, बहुत से स्टूडेंट्स ग्रुप से भी तैयारी कर रहे हैं, इसलिए जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं वो पुराने वीडियोस को अवश्य देखें, क्योंकि आप लोग तैयारी कर रहे हैं, कंटिन्यूटी बनाए हुए हैं, तो कहीं ना कहीं आपको उन क्वेश्चन से भी हेल्प अवश्य मिलेगी। रक्त संचलन का सही क्रम क्या है? तो रक्त संचलन का सही क्रम देखिएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। हृदय, धमनी, धमनिका, केशिका। ऑप्शन देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा क्या, ए ही ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, ए उत्तर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर है औसत बालिक का आघात परिमाण है, ये क्या होगा? tgt में आपको ये क्वेश्चन कंप्लीट किया गया है प्रैक्टिस सेट में। राइट आंसर बताइएगा, 70 एम एल, 80, 85 एम एल या फिर 90 एम एल। औसत बालिक का आघात परिमाण बताना है, तो ये है 70 एम एल। क्या होगा? ए ऑप्शन सही आंसर होगा, ए उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रक्त में होने वाले हीमोग्लोबिन का ऑक्सीजन से बंध का प्रतिशत कितना होता है? इसका जो परसेंटेज होता है वह कितना होता है? 90.8% होता है, 92.5% होता है, 95% या फिर 98.5% होता है। 45 का आंसर देखिएगा क्या हो सकता है। और बस तैयारी ऐसे ही करते रहिए, जिस तरीके से tgt में स्टूडेंट सेलेक्ट हुए बस उसी तरीके से आप लोग भी मेहनत करते रहिएगा, आपका भी सिलेक्शन सुनिश्चित होगा। तो क्वेश्चन नंबर है 45, राइट आंसर देखिएगा यहाँ पे बताइएगा सही आंसर क्या होगा, 98.5 डी उत्तर क्या है सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। लोहे से क्या निर्मित किया जाता है जिसे हम आहार से प्राप्त करते हैं? क्या प्राप्त, प्राप्त करते हैं? रक्त कोशिकाएं, हीमोग्लोबिन, बोन मैरो या फिर प्रोटोप्लाज्म। तो लोहे से क्या निर्मित किया जाता है जिसे हम आहार से प्राप्त करते हैं? तो ये है हीमोग्लोबिन। राइट आंसर है यहां पे बी ऑप्शन, बी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे हैं हम 47 पे।
हीमोग्लोबिन बनाने के लिए किस तत्व की आवश्यकता होती, कौन से तत्व की आवश्यकता होती है हीमोग्लोबिन बनाने के लिए? पोटेशियम की आवश्यकता होती है, कैल्शियम की आवश्यकता होती है, लोहा या फिर आयोडीन की आवश्यकता होती है। तो बताइए 47 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सी ऑप्शन लोहे से रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 48, एक स्वस्थ व्यक्ति में सिस्टोलिक दबाव का दायरा होता है 90 से 100 एम एम एच जी होता है, 100 से 110 होता है, 110 से 125, 120 से 130। 48 कितना होता है इसका? तो ये होता है 110 से 125 एम एम एच जी, यानी कि सी ऑप्शन क्या है इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, हृदय के किस भाग से अरोटा जुड़ा होता है? हृदय के कौन से भाग से अरोटा जुड़ा होता है? दाहिने वेंट्रिकल से जुड़ा होता है, बाएं वेंट्रिकल से जुड़ा होता है, दाहिने ऑरिकल से जुड़ा होता है या फिर बाएं ऑरिकल से जुड़ा होता है। 49 का आंसर क्या हो सकता है यहाँ पे? बाएं वेंट्रिकल से रिलेट कर जाएगा क्या? बिल्कुल, जितने भी स्टूडेंट्स ने बी ऑप्शन अटेम्प्ट किया है उन सभी का आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 नंबर आपकी स्क्रीन पर, ऐसी धमनी जो अशुद्ध रक्त हृदय से लेकर फेफड़ों तक पहुंचाती है, हृदय धमनी, फुफ्फुसीय धमनी, उच्च महाशिरा या फिर लसिका नलियां। 50 का आंसर देखिएगा और साथ में आपके 50 प्लस 30 80 क्वेश्चन हो गए कंप्लीट। अभी आपके 70 क्वेश्चन और बचे हुए हैं टोटल कंप्लीट होने में। बताइएगा 50 का आंसर यहां पे होगा फुफ्फुसीय धमनी, बी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रतिबल की अनुक्रिया में शरीर रक्षात्मक प्रतिक्रिया के एक तंत्र को किससे संचालित करता है? एड्रिनल ग्रंथि से संचालित करता है, थायराइड ग्रंथि से, पैराथायराइड ग्रंथि से या फिर पैनक्रियास से। 51 में यहां पे आप लोग मिलाइएगा आंसर क्या हो, कौन सा सही होगा, क्या हो सकता है।
पैराथायराइड ग्रंथ जो भी स्टूडेंट्स अटेम्प्ट कर दिए हैं उन सभी का आंसर डिफर हो जाएगा, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 52। अब बताइएगा 52 से जो शुरुआत होगी क्वेश्चंस की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फ्रायड ने आक्रमणशीलता को किस रूप में परखा? मूलभूत प्रवृत्ति के रूप में, सीखा हुआ व्यवहार के रूप में, ज्ञानात्मक अनुक्रिया के रूप में, हताशा के प्रति अनुक्रिया के रूप में। 52 का आंसर देखिएगा, मूलभूत प्रवृत्ति, सीखा हुआ व्यवहार, ज्ञानात्मक अनुक्रिया या फिर हताशा के प्रति अनुक्रिया। राइट आंसर है मूलभूत प्रवृत्ति, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 53। संज्ञानात्मक मूल्यांकन सिद्धांत के प्रतिपादक आपको बताना है, इसके प्रतिपादक कौन है? एवरिल हैं, लेजारस हैं, आंटन या फिर मैंडलर। क्या होगा? क्या यहां पे लेजारस के साथ में रिलेट करेगा? बी ऑप्शन सही होगा। नया क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, बी उत्तर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीएटी विधि को रखा जाता है, ये किससे रिलेट करती है? टीएटी मॉर्गन एवं मुरे से रिलेट करती है ये विधि। आपका राइट आंसर क्या होगा? प्रक्षेपण विधियों में रखा जाता है इसको, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से रिलेट करेंगे, कथानक संप्रत्यय परीक्षण का प्रतिपादन किसने किया? एडवर्ड्स ने किया, वाटसन ने, मैनकिंटोश ने या फिर मर्रे ने। 55 देख लीजिएगा आंसर क्या हो जाएगा। यहां पे डी ऑप्शन होगा, क्या सही आंसर से रिलेट कर जाएगा, डी उत्तर सही होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको टफ लगेंगे। क्वेश्चन नंबर है आपके स्क्रीन पर 56, स्त्री तथा पुरुष की यौन ग्रंथि क्रमशः कहलाती है। ऑप्शन है आपके स्क्रीन पर 56 में, बताइएगा आंसर यहां पे कौन सा सही हो जाएगा। और यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by pankaj sir, physical education और जीएस दोनों से रिलेटेड वीडियोस आपको प्लेलिस्ट से मिल जाएंगे। और जो भी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको Physical education और जीएस से रिलेटेड डेली टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर क्या हो सकता है? जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन अटेम्प्ट किए हैं उन सभी का आंसर राइट होगा, सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 57, उपलब्धि अभिप्रेरक के गुणारोपण सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। कौन प्रतिपादक हैं? वाइजर, मर्रे, वाटसन और वाइनर।
बताइएगा। 57 में आंसर होगा गुणारोपण सिद्धांत के प्रतिपादक वाइनर हैं। डी उत्तर क्या है इसका? सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। किस मनोवैज्ञानिक द्वारा आत्मसिद्धि अभिप्रेरक की व्याख्या की गई है? कौन से मनोवैज्ञानिक के द्वारा आत्मसिद्धि अभिप्रेरक की व्याख्या की गई? मैस्लो महोदय के द्वारा की गई, सोलोमान, कॉर्बिट या फिर जुकरमैन? तो इसकी जो व्याख्या की गई है ये मैस्लो जी के द्वारा की गई है। ए ऑप्शन इसमें सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, important question for DSSSB and Rajasthan pti के लिए। प्रयोगों से निष्कर्ष निकाला गया कि जैसे जैसे व्यक्ति बड़ा होता जाता है उसमें संवेगों का विकास निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? परिपक्वता पर निर्भर करता है, सीखने पर निर्भर करता है, पर्यावरण पर निर्भर करता है, या फिर डी ऑप्शन है स्वयं की रुचि पर निर्भर करता है। उनसठ नंबर का आंसर क्या हो सकता है? क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़िएगा आप लोग। तो ये जो निर्भर करेगा परिपक्वता पर तो निर्भर करता, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग सबसे मेन ऑप्शन हो जाएगा सीखने पर, बी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, एपस्टीन का जो संबंध डबल डिप्लेशन सिद्धांत से है वही संबंध मैकडूगल का डैश से है। कौन से सिद्धांत से है? प्रणोद सिद्धांत से है, वेक्टर कर्षण सिद्धांत से है, मूल प्रवृत्ति सिद्धांत या फिर प्रोत्साहन सिद्धांत। तो ये हो जाएगा मैकडूगल, ये मूल प्रवृत्ति सिद्धांत से रिलेट करेंगे, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कुंजरू कमेटी की स्थापना कब हुई थी इस तथा इसके पहले चेयरमैन कौन थे? ऑप्शन है आपके स्क्रीन पर, स्टार्टिंग से रिलेटेड है, बताइएगा। उन्नीस सौ उनसठ हृदयनाथ कुंजरू, उन्नीस सौ बहत्तर एम एल कौल, उन्नीस सौ उनहत्तर कपूर या फिर उन्नीस सौ बयासी यानी 1982 नरेश सिंह। क्या होगा? उन्नीस सौ बयासी नरेश सिंह, उन्नीस सौ उनहत्तर कपूर, उन्नीस सौ बहत्तर एम एल कौल या फिर उन्नीस सौ उनसठ हृदयनाथ कुंजरू। क्वेश्चन नंबर 61, यहां पे जो होंगे चेयरमैन रिलेट कर जाएंगे, A option 1959 Hridaynath Kunzru. Next question पे मूव करेंगे। 62 माका का पूरा नाम आपको बताना है, क्वेश्चन पूछा जाता है 62।
और ये क्वेश्चन आपको कई बार कराया गया, आप लोग इसकी राशि बता दीजिएगा, जो विजेता राशि पुरस्कार राशि वह कितनी है। मौलाना अबुल कलाम आजाद से रिलेट करता है, ए ऑप्शन सही होगा, आसान सा प्रश्न था। Next question, All India Council of Sports की स्थापना कब हुई? तो इसकी जो स्थापना हुई थी तिरसठ नंबर के 1973 में, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौरासी या फिर उन्नीस सौ चौवन। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़िएगा, All India Council of Sports की बात की जा रही है, राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? 1954 से रिलेट कर जाएगा, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, ए आई सी एस के पहले चेयरमैन कौन थे जिन्हें इसकी शुरुआत का श्रेय भी जाता है? एच सी बक, कुबर्टिन, स्वर्गीय मौलाना अबुल कलाम आजाद या फिर प्रोफेसर एम कॉली। बताइएगा 64 का आंसर इसके पहले आप लोग बताना है। एस ए आई साई की स्थापना कब हुई बताइए। क्वेश्चन नंबर 64 का जो आंसर हो जाएगा ये होगा यहाँ पे सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना कब हुई थी ये बताइएगा। सी ऑप्शन 1932, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सभी का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई एम सी ए की स्थापना चेन्नई में किसने और कब की थी? वाई एम सी ए से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो H C Buck 1920 A option सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसान से प्रश्न था, नेशनल फिटनेस कोर्स को कब बनाया गया? जो क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे एग्जाम्स में, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं बिल्कुल आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, तुरंत आप लोग टिक लगाएंगे। उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ बासठ या फिर 1960। नेशनल फिटनेस कोर्स को कब बनाया गया? तो ये जो बनाया गया 1965, बी ऑप्शन 1965 में बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 68, साई का साउथ केंद्र का मुख्यालय कहां पर है? त्रिवेंद्रम में है, चेन्नई में है, बंगलुरु में है या फिर पौंडीचेरी में है? बताइए। साउथ मुख्यालय पूछा गया है तो ये किससे रिलेट करेगा? बेंगलुरु से रिलेट करेगा या फिर चेन्नई से रिलेट करेगा? सी ऑप्शन इसका क्या है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, भारतीय ओलंपिक संघ में उपाध्यक्ष के पद कितने होते हैं? तो ये आपको बताना है कि इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला प्रतियोगिता को किस वर्ष ओलंपिक से बाहर कर दिया गया था? ये इंपॉर्टेंट है।
तीन ही ऑप्शन से आप लोग आंसर बता दीजिएगा। 1912 में बाहर किया गया था, 1948 में बाहर किया गया था, 1952 या फिर 1956 में बाहर किया गया। एक ऑप्शन आप पढ़ाइएगा इसमें 1956, कौन सा उत्तर सही हो जाएगा यहाँ पे 70 का? तो राइट आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन उन्नीस सौ बावन, यानी सी उत्तर क्या होगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, प्रोथ्रोम्बिन रुधिर का थक्का जमने में सहायक होता है तथा रुधिर में कहां से निकलता है ये बताइए। यकृत से निकलता है, श्वेत रुधिराणु, रुधिर प्लेटलेट्स या फिर इनमें से कोई नहीं। 71 इंपॉर्टेंट है, 71 नंबर का क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। इसका आंसर जो भी स्टूडेंट्स अटेम्प्ट किए हैं ए, उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। इसके पहले के वीडियोस के लिए आप लोग यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं physical education by pankaj sir. और जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट करें वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे जब भी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप सभी को तुरंत से मिल सके। जो भी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजकर ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर आएगा नेक्स्ट 72, यदि रुधिर कोशिकाएं अलग कर दी जाएं तो शेष बचा द्रव्य क्या कहलाता है? शेष बचा द्रव्य क्या होता है? केवल जल होता है, सीरम होता है, प्लाज्मा होता है या फिर हीमोग्लोबिन कहलाता है? बताइएगा। 72, तो ये क्या कहलाएगा? यदि रुधिर कोशिकाएं अलग कर दी जाएं तो शेष बचा द्रव्य क्या कहलाएगा? प्लाज्मा कहलाएगा। सी ऑप्शन क्या है यहाँ पे? सही आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, कंडरा जोड़ती है। क्वेश्चन इस तरीके से इस बार पूछा गया था और ये प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन था आपका एग्जाम के सिर्फ और सिर्फ एक से दो दिन पहले जो प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किया था उसमें से क्वेश्चन आ गया था, तो ध्यान रखिएगा, कंटिन्यूटी अवश्य बनाए रखिएगा। डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डब्ल्यूबीसी का कार्य क्या होता है? जो डब्ल्यूबीसी है उसका कार्य आप बताएंगे। यह व्यक्ति के शरीर को बीमारियों से बचाता है, ऊर्जा देता है, प्रोटीन का संवहन करता है या फिर वसा को घटाना। 74 डब्ल्यूबीसी का क्या कार्य है?
शरीर को बीमारियों से बचाता है, रोग प्रतिरोधक शक्ति से रिलेट करता है, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यूबीसी से ही रिलेट कर रहा है, में लिम्फोसाइट्स का कितना प्रतिशत होता है? ये थोड़ा सा विवादित क्वेश्चन है, लेकिन आंसर आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताएंगे। 15%, 30%, 25% या फिर 40%। बहुत से स्टूडेंट्स के माइंड में होगा डी ऑप्शन, सी उत्तर इसका क्या है, सही आंसर है। नेक्स्ट है, वह कौन सी कोशिका जो पूरे शरीर को ढककर रखती है? एपिथेलियम टिश्यू है, कैटी टिश्यू है, नर्व टिश्यू है या फिर ये सभी टिश्यू हैं। क्या 76 का आंसर डी के साथ में रिलेट करेगा? वह कौन सी कोशिका है जो पूरे शरीर को ढककर रखती है? तो ये है epithelium tissue, A option right है, सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, संयोजक कोशिकाएं मानव शरीर के किन अंगों में पाई जाती हैं? कार्टिलेज में पाई जाती हैं, हड्डी में पाई जाती हैं, रक्त कोशिकाओं से रिलेट करेगा या फिर इन सभी से संबंधित है। संयोजक कोशिकाओं की बात की गई है, मानव शरीर के किन अंगों में पाई जाती हैं? तो ये कार्टिलेज, हड्डी, रक्त कोशिकाएं, डी ऑप्शन उपरोक्त सभी सही आंसर है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। एक क्यूबिक मिलीलीटर रक्त में कितनी श्वेत रक्त कोशिकाएं होती हैं? इसमें कितनी श्वेत रक्त कोशिकाएं होती हैं? 50 से 1 लाख तक होती हैं, 20 से 30 हजार होती हैं, 1 से 1.5 लाख तक या फिर 6000 से 10,000 तक। बताइएगा। एक क्यूबिक मिलीलीटर रक्त में श्वेत रक्त कोशिकाएं ये 6000 से 10,000 तक, डी ऑप्शन क्या है, सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। प्लेटलेट्स का जीवन काल आपको बताना है, यह कितने दिनों का होता है। 79 आसान सा क्वेश्चन है, सभी का सही होगा डी उत्तर, राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन 80, कौन सी रक्त कोशिकाएं रक्त का थक्का जमाने में मदद करती हैं? कौन सी हैं रक्त का थक्का कोशिका जमाने में मदद करती कोशिका का नाम बताना है। RBC, WBC, phagocytes, platelets. Question number 80, देखिएगा कौन सा उत्तर सही होगा। आसान सा प्रश्न है, सभी का राइट आंसर होना चाहिए।
क्योंकि बहुत दिनों से आप लोग तैयारी कर रहे हैं, डी ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा, डी उत्तर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। स्कोरिंग आप लोग अवश्य करके बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन डेढ़ सौ में से सही होते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर, एक स्वस्थ मनुष्य का तापक्रम क्या होता है? कंफ्यूजन आएगा आपको दो ऑप्शन सी और डी में। 98.6 फ़ारेनहाइट, 98.4 फ़ारेनहाइट, दोनों आंसर आप लोग कहीं ना कहीं देखे हुए हैं, लेकिन सबसे सुटेबल है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। ध्यान रखिएगा एनसीईआरटी के द्वारा जो लोग बुक रीड किए हुए हैं 98.6 इसका कन्वर्जन करके भी देखिएगा, राइट आंसर होगा सी, उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगर दोनों ऑप्शन दिए हों, अगर सी और डी दोनों दिए होंगे तो सी के साथ में अटेम्प्ट करेंगे, अगर 98.6 नहीं दिया है तब आप 98.4 को सही टिक लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Grey matter, white matter, neuroglia किसके निर्माणक हैं? रक्त संचरण के निर्माणक हैं, स्नायु तंत्र के निर्माणक हैं, पाचन तंत्र या फिर श्वसन तंत्र के। थोड़ा सा न्यू क्वेश्चन है, देखिएगा आंसर 82 सही आंसर क्या होगा? रक्त संचरण, स्नायु तंत्र, पाचन तंत्र या फिर श्वसन तंत्र। पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके आप पेड ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डेली मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है, जिससे आप अपनी तैयारी की कंटिन्यूटी बनाए रख सकें और बेहतरीन तरीके से तैयारी को कंप्लीट कर सकें। और साथ में जो भी न्यू स्टूडेंट्स होंगे उनको टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएंगी। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो सभी को डेली टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है। 82 राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? स्नायु तंत्र, यानी बी ऑप्शन सही होगा, राइट आंसर होगा। इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा स्नायु तंत्र से रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। 83 भारतीय जिम्नास्टिक संघ की स्थापना कब व कहां हुई? इसकी स्थापना कब और कहां हुई थी? 83 1950 नई दिल्ली में हुई थी, उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली, उन्नीस सौ बावन नई दिल्ली, उन्नीस सौ तिरपन नई दिल्ली, है सभी में नई दिल्ली, तो नई दिल्ली तो होना ही आंसर में। अब सन आपको कंफर्म करना है कौन सा सन होगा 83 में, तो ये भारतीय जिम्नास्टिक संघ है, तो बी ऑप्शन 1951 न्यू दिल्ली से रिलेट करता है, बी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट महिलाओं के लिए बैलेंसिंग बीम की ऊंचाई क्या होती है?
थाउजेंड एम एम होती है, eleven hundred M M, one two double zero M M या फिर one three double zero M N M M होगा एट्टी फोर। बताइएगा आंसर यहाँ पे चौरासी नंबर आंसर क्या होगा। जितने भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे सी ऑप्शन लगाया हुआ उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जिम्नास्टिक की स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ इक्यासी में हुई थी, अठारह सौ बयासी में हुई थी, अठारह सौ तिरासी या फिर अठारह सौ चौरासी। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जिम्नास्टिक की स्थापना अठारह सौ इक्यासी, ए ऑप्शन सही आंसर है। ध्यान रखिएगा, ए उत्तर राइट आंसर होगा। खेलों की जननी किसे कहते हैं? सभी का आंसर राइट होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट आसान सा प्रश्न, बी ऑप्शन जिम्नास्टिक से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। गटस मटस की एक पुस्तक का नाम बताना है, क्या है यहाँ पे? युवाओं के लिए जिम्नास्टिक से रिलेट करता है, ये भी आंसर सभी का सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जिम्नास्टिक संघ की स्थापना कब हुआ, कहां हुई थी? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये तो अब नहीं गलत होना चाहिए 88, इसके पहले अभी तीन चार क्वेश्चन पहले आप लोग पढ़ चुके हैं, तो बी ऑप्शन इसका ही राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाउट दोनों खिलाड़ियों को हाथ मिलाते हुए कौन शुरू करता है? जज शुरू करता है, मैच चेयरमैन शुरू करता है, रेफरी या फिर कोच शुरू करता है 89 में। तो ये बाउट जो है दोनों खिलाड़ियों को हाथ मिलाते हुए जो शुरू करता है ये रेफरी शुरू करता है। सी ऑप्शन, जो भी स्टूडेंट सी ऑप्शन टिक लगाए हैं उन सभी का उत्तर सही होगा। स्कोरिंग जो भी करिएगा ईमानदारी के साथ में आप लोग स्कोर करिएगा, क्योंकि माइनस मार्किंग में ये कोई जरूरी नहीं का 110 प्लस आपके सही हो जाएं। अगर आपके पंचानबे सही होते हैं तो आप लोग एग्जैक्टली 95 क्वेश्चंस बताएं, अगर 90 सही होते तो 90 बताएंगे, क्योंकि इससे आपको खुद का अंदाजा होगा कि किस लेवल पे आपकी तैयारी चल रही है और किस तरीके से आगे आपको फॉर्म आने पे और ज्यादा मेहनत करनी है, क्योंकि अभी आपके पास तैयारी के लिए समय है, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म नहीं आया हुआ है, तो आप टेंशन फ्री तैयारी कर सकते हैं। जब फॉर्म आ जाता है बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कहां से शुरुआत करनी, क्या पढ़ना है, इसलिए धीरे धीरे पढ़ते रहिएगा, थोड़ा पढ़िएगा लेकिन पढ़िएगा अवश्य। क्वेश्चन नंबर 90 है, कुश्ती के खेल के अंत में लॉटरी के रूप में बैग में दो गेंदों का प्रयोग कब किया जाता है? जीतने वाले को जब मौका दिया जाता है, बाउट बराबर होने पर, ज्यादा भार वाले के लिए या फिर कम भार वाले के लिए। जो कम भार वर्ग वाले के लिए किया जाता है बताइएगा।
तो इसका जो प्रयोग होता है बाउट बराबर होने पर किया जाता है, बी ऑप्शन सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुश्ती के एक बाउट के लिए कितने अधिकारी नियुक्त किए जाते हैं? तो इसमें कितने अधिकारी नियुक्त किए जाते हैं? तो ये हो जाएगा यहाँ पे तीन अधिकारी के साथ में रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है 92, जूडो का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? आसान सा क्वेश्चन है, जापान के साथ में रिलेट करेगा या फिर आपका चीन के साथ में रिलेट करेगा। जापान जूडो से रिलेट कर जाएगा, सी ऑप्शन राइट होगा। जूडो खेल की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौरासी में हुई थी, अठारह सौ तिरासी, बयासी या फिर इक्यासी। अठारह सौ बयासी क्या है इसका एग्जैक्टली सही आंसर के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? 94 बी ऑप्शन अभी आप ऊपर पढ़ चुके हैं, जापान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बास्केटबॉल गेंद की परिधि क्या होती है? 25 से 28 सेंटीमीटर होती है, 30 से 70 सेंटीमीटर होती है, 75 से 78 सेंटीमीटर होती है, 90 से 100 सेंटीमीटर होती है। बास्केटबॉल गेंद की परिधि बताना है आपको क्या होती है। सही आंसर आप सभी का होना चाहिए nine six two one eight one nine two zero nine. Paid group से जो भी ज्वाइन होना चाहते हैं इसी नंबर पर कांटेक्ट करके ज्वाइन हो सकते हैं। आंसर हो जाएगा सी। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन अटेम्प्ट किए हैं उन सभी का उत्तर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन का अंतरराष्ट्रीय स्टेडियम भारत में कहां पर है? तो भारत में कहां पर है? नई दिल्ली में है, मुंबई में है, कोलकाता में या फिर पुणे में है। बैडमिंटन का अंतरराष्ट्रीय स्टेडियम भारत में पूछा गया है तो ये है नई दिल्ली में। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, बैडमिंटन में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे मिला? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर अटेम्प्ट करके बताना है कि 97 किससे रिलेट करेगा। यहाँ पे S M Arif, N M Natekar, Mir Qasim Ali या फिर कोई नहीं। तो बैडमिंटन में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार जो प्राप्त किया है एस एम आरिफ ने सन 2000, बी ऑप्शन से रिलेट करता है, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, बैडमिंटन के इंडोर स्टेडियम के छत की ऊंचाई कितनी होती है? इसके पहले के वीडियोस भी आप लोग देखते रहिएगा, क्योंकि जितना ज्यादा आप रिवीजन करेंगे, जितना ज्यादा पढ़ते रहेंगे, उतना आपका ही बेनिफिट होगा। 98 बैडमिंटन के इंडोर स्टेडियम के छत की ऊंचाई पूछा है तो यहाँ पे 9 मीटर के साथ में रिलेट कर जाएगा क्या? बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, बेसबॉल खेल में बॉल फेंकने वाले खिलाड़ी को क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं? पिचर बोलते हैं, बॉलर बोलते हैं, थ्रोवर या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइएगा। 99 का आंसर तुरंत आप लोग अटेम्प्ट करिएगा, सही आंसर क्या होता है। और जहां भी आप लोग मॉक टेस्ट लगाते हैं, प्रैक्टिस सेट लगाते हैं, स्कोर वहां पे अवश्य डेली का डेली लिखिए, डेट डाल के कि इस डेट में आपने कितने क्वेश्चन सही किए थे, कितने आंसर्स आपके राइट हुए, कितने मार्क्स आपने प्राप्त किए, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग आपको मेहनत करनी है, तैयारी करनी है। पिचर के साथ में क्या होगा, आंसर रिलेट करेगा, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। बिलियर्ड्स में प्रयोग होने वाली मेज की लंबाई चौड़ाई होती है, लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? 3.44 metre into 1.50 metre, 4.35 metre into 1.00 metre, 4.38 metre into 2.00 metre, 3.00 metre into 1.80 metre. 100 का आंसर देखिएगा क्या होगा। बिलियर्ड्स में प्रयोग होने वाली मेज की लंबाई चौड़ाई होती है, तो ये कितनी होगी? 3.44 मीटर से 1.50 मीटर। राइट आंसर है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर 101। बेसबॉल का खेल कितने स्कोर का अंतर होने पर समाप्त हो जाता है? तो कितने स्कोर का अंतर होने पर समाप्त हो जाता है, इसका आंसर आप सभी को कमेंट के माध्यम से बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 102 नंबर का क्वेश्चन है। बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? सभी को पता होगा, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विमिंग पूल में प्रकाश की तीव्रता कितनी होनी चाहिए? 200 लक्स होनी चाहिए, 400 लक्स होनी चाहिए, 700 या फिर 600 लक्स। कितना होना चाहिए? स्विमिंग पूल में प्रकाश की तीव्रता कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन आप लोग एक बार फिर से चेक करिएगा कौन सा सही हो सकता है। 103 का तो डी ऑप्शन 600 से रिलेट करेगा, डी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। स्विमिंग पूल में किन किन रंगों से लेनों को चिन्हित किया जाता है, जो लाइंस होती हैं उनको किन किन रंगों से चिन्हित किया जाता है, ये बताना है आपको। ऑप्शन देखिएगा, पढ़िएगा कौन सा ऑप्शन सही हो जाता है। स्कोरिंग आप लोग करिएगा, कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा, मेहनत करते रहिए, क्योंकि Physical education एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी वैकेंसीज कम आती है लेकिन कंपटीशन ज़्यादा होता है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आने वाले समय में आपको Physical education की वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इसको कंपलसरी कर दिया गया है, तो इसलिए वैकेंसीज जूनियर में आपको अवश्य थोड़ा टाइम लग सकता है लेकिन वैकेंसी मिलनी है। क्वेश्चन नंबर 104, सी ऑप्शन क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 105, चौथी और पांचवी लेन के रस्सों का कौन सा रंग होता है? स्विमिंग पूल से ही रिलेट कर रहा है क्वेश्चन, तो आंसर क्या होगा? पीला होता है, हरा होता है, नीला होता है या फिर लाल रंग होता है? कौन सा रंग होता है? तो ये रंग होगा पीला। ए ऑप्शन सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों यानी वाटर पोलो के लिए गेंद की परिधि कितनी होती है? ऑप्शन चार हैं, चारों को आप पढ़िएगा कौन सा सही होगा। 60 से 65 सेंटीमीटर, 66 से 68 सेंटीमीटर, 68 से 71 सेंटीमीटर या फिर 70 से 72 सेंटीमीटर। 106 का आंसर आप लोग बताएंगे। 68 से 71 होगा क्या? राइट आंसर से रिलेट कर जाएगा सी उत्तर, यहां पे सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं 107, एक टाइम आउट कितनी समय अवधि का होता है? 2 मिनट का होता है, 5 मिनट का होता है, 3 मिनट का होता है या फिर 1 मिनट का होता है? एक टाइम आउट बताना कितनी समय अवधि का होता है, तो ये होता है 1 मिनट का। डी क्या है सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आंसर आपको बताना है। वेट लिफ्टिंग में दोनों स्थायी कॉलर के मध्य पुरुष व महिला के बार की दूरी कितनी होती है? 1.0 मीटर होती है, 1.50 मीटर होती है, 1.30 मीटर या फिर डी ऑप्शन है 1.31 मीटर होती है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर होगा 1.30 या फिर 1.31। उत्तर है क्या? डी ऑप्शन सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, वेट लिफ्टिंग में पुरुषों के लिए बार की लंबाई आपको बताना है। 2.10 मीटर होगा, 2.20 मीटर, 2 मीटर या फिर 3 मीटर। तो ये होता है कितना बताइएगा सही आंसर। 2.20 मीटर सही आंसर के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी वेट लिफ्टिंग से रिलेटेड है। वेट लिफ्टिंग के लिए बार की लंबाई कितनी होती है, ये आपको बताना है। 110 ये कर लीजिएगा महिलाओं के लिए। यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है सर के द्वारा टाइपिंग में। सही आंसर देखिएगा 2 मीटर, 3 मीटर, 2.20 मीटर या फिर 2.02 मीटर। इसमें जो आंसर होगा कौन सा सही हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, डी ऑप्शन इसमें राइट होगा, 2.02 मीटर होता है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 111 हॉर्स राइडिंग के अंदर कितनी बाधाएं होती हैं? इसमें कितनी बाधाएं होती हैं? 11, 10, 13 या फिर 12 बाधाएं होती हैं। तो हॉर्स राइडिंग के अंदर आपको बताना है कितनी बाधाएं होंगी। तो इसमें जो बाधाओं की संख्या होगी 12 के साथ में संबंधित है। डी ऑप्शन क्या है? सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 112 है आपकी स्क्रीन पर। टोटल आपके 150 प्रश्न हैं, जिसमें 30 प्रश्न जीएस के, 120 प्रश्न Physical education के। ध्यान रखिएगा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको टोटल 150 प्रोवाइड किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है 112, हॉर्स राइडिंग के अंदर बाधा की ऊंचाई कितनी होती है? 1.22 मीटर होती है, 1.20 मीटर होती है, 1.15 मीटर या फिर 1.10 मीटर होती है। बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना है आपको। 1.20 मीटर राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। फेंसिंग के प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी होती है? 17 मीटर, 18 मीटर, 19 मीटर, 16 मीटर। तो ये 18 मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तलवारबाजी के प्लेटफॉर्म को क्या कहा जाता है? इसको क्या बोलते हैं? रिंग बोलते हैं क्या, मैट बोलते हैं, सेंटी बोलते हैं या फिर फिसट बोलते हैं? शब्दावली भी पूछा जा सकता है, ये किससे रिलेट करता है? तलवारबाजी से रिलेट करता है। डी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर 115, मॉडर्न पेंटाथलॉन के स्विमिंग इवेंट में खिलाड़ी को कितने अंक दिए जाते हैं? खिलाड़ी को कितने अंक दिए जाते हैं? 1000 अंक दिए जाते हैं, 1500 अंक दिए जाते हैं, 500 अंक या फिर 100 अंक दिए जाते हैं। बताइए। मॉडर्न पेंटाथलॉन की बात की गई तो इसमें 1000 अंक से रिलेट करता है, ए ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, समंक श्रेणी का वह पद जो श्रेणी को दो समान भागों में विभक्त करता है। माध्य, माध्यिका, विस्तार, मॉड, मीन, मीडियन, मॉड, ये सब आप लोग पढ़ चुके हैं मैथमेटिक्स में। आंसर यहाँ पे आपको बताना है कौन सा हो जाएगा, माध्यिका से रिलेट करता है, बी ऑप्शन सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, ये भी क्वेश्चन आप लोग बहुत बार पढ़े हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे समांतर माध्य, माध्यिका, मॉड, बहुलक, इन सभी से रिलेट करेगा, डी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्वेश्चन नंबर है 118, किसी वर्ग की उच्च सीमा व निम्न सीमा के अंतर को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? वर्ग विस्तार कहा जाता है, पद कहा जाता है, समंक कहा जाता है या फिर इनमें से कोई नहीं।
वन वन एट आंसर यहाँ पे होगा क्या? वर्ग विस्तार कहा जाता है, जिसको रेंज बोलते हैं। हायर टू लोअर, हायर में से लोअर को माइनस कर देते हैं। रेंज पूछा भी जाता है, कई बार एग्जाम में आया भी है। ए ऑप्शन सही होगा। सी टेट का स्टूडेंट्स लगा लेंगे, उनका क्वेश्चन आता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे 119, निम्न में से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? इसमें से आपको बताना है 119। माध्य माध्यिका बहुलक आप लोग पढ़े हैं, अपकिरण नहीं पढ़े हैं, तो ये इसी से रिलेट नहीं करता है। डी ऑप्शन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही होगा। आज की इस वीडियो का प्रैक्टिस सेट का लास्ट प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, सही आंसर आपको बताना है। आंकड़ों को समय के अनुसार व्यवस्थित करने से कौन सी श्रेणी का प्रकार है? समय श्रेणी होगा, स्थान श्रेणी, अखंडित श्रेणी, और डी ऑप्शन में दिया हुआ है क्या? उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा उत्तर इसमें सही होता है? आप लोग तुरंत अपना आंसर देखिएगा। और लास्ट प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, समय श्रेणी इसका आंसर है, ए उत्तर राइट हो जाएगा। तो ये थे आज के कुछ most important LT grade physical education से रिलेटेड, जिसमें आपका सब्जेक्ट और जीएस दोनों से रिलेटेड क्वेश्चंस प्रोवाइड किए गए 150। आप लोग स्कोर अवश्य करिएगा कि 150 में से कितने क्वेश्चंस आपके माइनस मार्किंग वन बाई थर्ड करने के बाद सही हो रहे हैं, क्योंकि अगर आपके मार्क्स 100 प्लस या 100 के आसपास आ रहे हैं तो आपकी तैयारी सही चल रही है। माइनस मार्किंग करने के बाद आपको बताया जा रहा है 100 प्लस या 100 के आसपास आ रहे हैं तब तैयारी आपकी सही चल रही है। बाकी आप लोग कंटिन्यूटी बना रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा। और जो भी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, डेली मॉक टेस्ट प्राप्त करना चाहते हैं, टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। साथ में जो पीडीएफ्स हैं वो सभी पीडीएफ्स आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी। और जो टेस्ट ग्रुप में डेली प्रोवाइड किया जाता है वो टेस्ट भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ नए क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।